तमाम दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। आज के कार्यक्रम में हम लोग बात कर रहे हैं राशिफल 2024 की। मेष राशि से लेकर के और मीन राशि पर्यंत हम लोग क्रमशः हर राशि की चर्चा कर रहे हैं कि 2024 क्या नई संभावनाओं को लेकर आने वाला है। आज इस क्रम में हम लोग तुला राशि की बात करेंगे कि तुला राशि के जातकों के लिए 2024 कैसा रहने वाला है, कैसे आपके हेल्थ, फाइनेंस, फैमिली के लिए, आपके दाम्पत्य जीवन से जुड़ी हुई चीज़ें, कारोबार से जुड़ी हुई चीज़ें, आपके कैरियर से जुड़ी हुई चीज़ें, आपके बिजनेस व्यापार से जुड़ी हुई चीज़ें, क्या-क्या संभावनाएं आपको नया साल 2024 दे सकता है। आज हम इस कार्यक्रम को विस्तार से यहाँ पर चर्चा करेंगे। इससे पहले एक निवेदन भी रहेगा कि अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं या आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो आपको मिलती रहेगी। हम क्रमशः प्रत्येक महीने पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन आज ऑल ओवर 2024 पूरा साल कैसे रहेगा। देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये समझा दूं, ये जो कार्यक्रम राशिफल का है ये आपकी चंद्र राशि के आधार पर है, यानी आपकी राशि चंद्र कुंडली के आधार पर। अगर आप इसको बोलते हुए नाम के आधार पर देखते हैं, आपकी जन्म राशि नहीं आपको पता है या आपकी जन्म कुंडली नहीं बनी हुई है, तो मेष आपको जो बोलता हुआ जो नाम है उसके आधार पर भी आप इसको देख सकते हैं। साथ ही साथ आप इसको अपने लग्न के अनुसार भी देख सकते हैं। संभवतः ये फल लगभग लगभग एक जैसा आएगा। लेकिन एक चीज यहां पर समझना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि राशिफल कैसे, किस बेस पर यह राशिफल आपको आ, फल देने वाला है, उसको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। क्योंकि जब भी हम किसी भी राशिफल की बात करते हैं तो हमें लगता है ये राशिफल हम पर कितना घटित होगा या कितना होने वाला है, या कितना हो रहा है। दरअसल इसका बेसिस होता है आपकी जन्म कुंडली। आपकी जन्म कुंडली में किस प्रकार की उस ग्रह की प्लेसमेंट है उसके आधार पर, साथ ही साथ आपकी विंशोत्तरी महादशाओं पर कौन सी दशा चल रही है, अंतर्दशा पर कौन सी चल रही है, इसके आधार पर भी काफी हद तक ये कार्यक्रम आपको शूट करेगा। तो आप इस रूप में भी इसको बनाकर देख सकते हैं। अगर तुला राशि की संभावनाओं को हम देखें तो तुला राशि का चार्ट जो यहाँ पर तैयार होता है वर्ष भर का, उसमें आपकी राशि शुक्रदेव सबसे पहले हम विचार करेंगे उसकी स्थिति क्या रहने वाली है। यहां पर शुक्रदेव आपके वर्षारंभ में धन भाव पर संचरण करेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि आपके धन के भाव में जब इनकी स्थिति रहेगी तो बहुत बेहतर रहेगी आपके लिए। अनेक प्रकार की संभावना और धन से वृद्धि का योग बना करके यहाँ पर बैठे हुए हैं। इसमें इसके बाद आपका 3 मार्च से लेकर के उच्च हो जाएंगे, तो ये काफी अच्छी संभावना है। और उच्च भी हो रहे हैं तो ये आपके षष्ठम भाव पर उच्च हो रहे हैं। इसके बाद जहां षष्ठम भाव को हम आपके शत्रु का मानते हैं, आपके ऋण का मानते हैं और रोग का मानते हैं। यानी रिपु, ऋण और रोग तीनों चीजों के लिए यहां पर उच्च के शुक्र आपको इन सबसे निजात दिलाने का काम करेंगे। स्वाभाविक है आपने कर्ज ले रखा है तो कर्ज को खत्म करने का आप प्रयास इस पीरियड में कीजिए। अगर आपने आपकी किसी से शत्रुता हो चुकी है, आपके कोई अदालती चक्कर कट रहे हैं तो उनसे भी आपको यहाँ पर मुक्ति शुक्रदेव दिला सकते हैं। तो ये कई प्रकार की संभावना है जहां यहाँ पर शुक्रदेव आकर अच्छा प्रभाव आपको देने वाले हैं। क्या उपाय करना चाहिए कि ताकि और इससे जल्दी सफलता मिल जाए? आपको स्फटिक श्रीयंत्र की स्थापना अपने घर में या अपने कार्यालय ऑफिस में करना चाहिए, अपने फैक्ट्री में करना चाहिए, ताकि आपको इससे शुक्रदेव और अच्छी जो है एक पॉजिटिविटी आपको दिलाएं, आपका जो ऑरा है वो पॉजिटिव रहे और साथ ही साथ कहीं ना कहीं फाइनेंशियली भी आप स्ट्रांग होंगे तो इन सब चीजों से आपको निजात पाने में काफी अच्छी एक सफलता प्राप्त होगी, एक मदद आपको मिलेगी। तो ये काम आप जरूर कीजिए, इस पीरियड के अंदर आपको काफी अच्छा लाभ मिलने वाला है। दूसरा, यहाँ पर धन अगर फंस गया है कोई, <clears throat> सपोज करो आपने धन दे दिया किसी को, रिटर्न नहीं हो पा रहा है, तो उसकी भी संभावना यहाँ पर अच्छी खासी बढ़ जाती है, ठीक है ना। आपका कोई गुप्त शत्रु है जो पीछे से मार कर रहा है, उससे भी ये निजात देने में यहाँ पर काम करेंगे। यहाँ पर आपको बगलामुखी की साधना करनी चाहिए, बगलामुखी का मंत्र जप करना चाहिए, तो उससे आपको काफी अच्छा यहाँ पर जो है लाभ प्राप्त होगा। देखिए यहाँ पर 19 मई से लेकर के और 11 जून तक की स्थिति जो है वो अष्टम भाव में सुग्रही होकर के ये धन भाव पर दृष्टि इनकी रहेगी। ये काफी अच्छी स्थिति कही जा सकती है, जहां आपके फाइनेंशियल स्टेटस को ये यहाँ पर अप करने का काम करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर एक नई अपॉर्चुनिटी भी आपको यहाँ पर मिलने वाली है। कोई नया कॉन्ट्रैक्ट आप साइन कर सकते हैं, कोई नई कंपनी आप अच्छी ज्वाइन कर सकते हैं, आपका प्रमोशन यहाँ पर हो सकता है, ताकि आपका मनोबल यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आए। कोई नया स्टार्टअप आप चालू कर सकते हैं, आ, कोई शेयरिंग में आप नया काम कर सकते हैं। तो इन चीजों की संभावना यहाँ पर काफी अच्छी बढ़ जाती है। अगर आप होटल इंडस्ट्री में हैं, आप टूरिज्म में काम करते, टूरिज्म के फील्ड में आप काम करते हैं या फिर सिनेमा जगत में आपका आ, काम है, तो उससे संबंधित भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट यहाँ पर शुक्रदेव देने वाले हैं। इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि गुप्त चिंता और गुप्त शत्रु यहाँ पर थोड़ा सा ये परेशान कर सकते हैं, आपको डिप्रेशन में रख सकते हैं। तो ये आप समस्याएं थोड़ा सा यहाँ पर एक सामान्य रूप से देखी जा सकती हैं। पेट जनित समस्याएं यहाँ पर देखी जा सकती हैं, कोई दिक्कतें चल रही हैं तो ऑपरेशन इस दौर में हो सकता है, तो थोड़ा सा यहाँ पर हेल्थ इश्यूज आ सकते हैं कुल मिलाकर। तो उन सबसे आपको बचकर रहना होगा, उन सबका आपको ध्यान रखना चाहिए इस पीरियड के अंदर। इसके लिए आपको मां शक्ति दुर्गा की उपासना करनी चाहिए और सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धनधान्य सुतान्वितः मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशयः, इस मंत्र का आप जप करें तो आपको एक अच्छा लाभ यहाँ पर मिल सकता है।
24 अगस्त से द्वादश में आपकी राशि राशि के स्वामी नीच हो जाएंगे। ये समय आपको खर्च बढ़ाने वाला हो सकता है, आपके व्यर्थ के खर्चे हो सकते हैं। साथ ही साथ अगर इस पीरियड को आप इन्वेस्टमेंट के तौर से देखेंगे, अगर उन खर्चों को आप कहीं इन्वेस्ट कर देते हैं, धन को सुरक्षित रख करके आप निवेश कर देते हैं, तो वो धन आपको कई गुना बढ़ करके आपको लाभ देगा। क्योंकि यह खर्च होगा, अगर आप वेस्ट कर देंगे तो खत्म हो जाएगा, इन्वेस्ट कर देंगे तो लौट कर आएगा। तो ये आपके विवेक पर डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार से उन संभावनाओं को अपने लिए तलाश सकते हैं और कैसी संभावनाएं आप अपने लिए बना सकते हैं। तो ये काफी बेहतर एक स्थिति कही जा सकती है जो आपको अच्छा लाभ यहाँ पर दे सकता है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें स्वास्थ्य पर इसका प्रभाव, तो स्वास्थ्य पर इसका थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव भी पड़ सकता है। हालांकि यहाँ पर घबराने की बात नहीं है। दुर्गा मंदिर में किसी भी शक्तिपीठ में जाकर के आपको एक नारियल, कुछ दक्षिणा, पान और सुपारी आपको मां भगवती जगदम्बा को अर्पित कर देना चाहिए और स्वास्थ्य की उत्तम कामना, धन की उत्तम कामना आपको करनी चाहिए। 18 सितंबर से एक अद्भुत संयोग बनेगा, मालव्य योग का निर्माण होगा आपके उच्चस्थ आपके लगन भाव में। यहां पर 18 सितंबर से जब मालव्य योग का निर्माण होगा 12 अक्टूबर तक, यह पीरियड आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, खासकर जो तुला राशि के जातक हैं, होटल इंडस्ट्री में काम करते हैं, टूरिज्म में काम करते हैं, ब्यूटिशियन का काम है, आपका कॉस्मेटिक का काम है, या फिर आप विदेश जाने की तलाश में थे, उसकी फिराक में है, तो आपको अच्छी सफलता इस दौर में मिल सकती है। यहां पर एक चीज और भी उन लोगों के लिए संभावना जो क्रिएशन के फील्ड में आगे हैं, क्रिएटिविटी कुछ करते हैं, यूट्यूब के क्षेत्र में हैं, या फिर आप कुछ आर्ट के अद्भुत जगत से जुड़े हुए हैं, फिल्म जगत से जुड़े हुए हैं, तो आपको यह समय बहुत अच्छा लाभ दे सकता है। खासकर जो गारमेंट्स के फील्ड में काम कर रहे हैं, जिनकी होलसेल हौजरी की दुकान है या रिटेल की दुकान है, उन लोगों को भी इसका एक अच्छा लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। क्या करना चाहिए, क्या उपाय यहां पर होने चाहिए जो आप अच्छी वृद्धि को प्राप्त सकते हैं। सातमुखी रुद्राक्ष पहन सकते हैं, स्फटिक श्रीयंत्र अपने कार्यस्थल पर या अपने घर के मंदिर में स्थापित कर सकते हैं। साथ ही साथ आप चंडी पाठ कर सकते हैं जो आपको अच्छा यहाँ पर लाभ देने वाला होगा। शनि आपके पंचमस्थ वर्षा अंत तक रहेंगे और आपको अच्छे फल परिणाम देते रहेंगे। क्रमशः प्रत्येक महीने के राशिफल को लेकर फिर से चर्चा करेंगे। आज दीजिए इजाजत, तब तक ले धन्यवाद।